चाहते हैं, बिना कोचिंग जाए डायरेक्ट करना चाहते हैं तो गाइज आप लोग जो है पाँच सौ नब्बे रुपये में घर बैठे जो है ट्रिपल सी कर सकते हो। ट्रिपल सी गाइज कई सरकारी नौकरी जो भी निकलती है उनमें ट्रिपल सी मांग लिया जाता है, जो कि गवर्नमेंट जो गवर्नमेंट द्वारा ये जारी किया जाता है कोर्स है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण ये सर्टिफिकेट है ट्रिपल सी का। अगर आप लोग पास करना चाहते हो तो ये वीडियो लास्ट तक देखिएगा, आपको बुक भी बताएंगे कौन कौन सी बुक आपको पढ़ना है और आपको ऑनलाइन करके भी दिखाएंगे किस तरह से आप इसका फॉर्म ऑनलाइन भर सकते हो। मात्र पाँच सौ नब्बे रुपये में सर्टिफिकेट प्राप्त कर सकते हो। क्या होता है, कहीं आप इंस्टीट्यूट में पढ़ते हो और वहाँ पर कई आपसे पैसे भी ले लिए जाते हैं, पाँच हज़ार, चार हज़ार, छः हज़ार, तब भी आपकी बढ़िया ग्रेड नहीं आती है, आप फेल हो जाते हैं, उसके बाद दोबारा आपको एग्ज़ाम देना पड़ता है। तो आपको कैसे क्या करना है सारा कुछ बताने वाले, कौन कौन सी किताबें पढ़नी, सारी टिप्स देंगे। दो हज़ार बाईस में आप एक बार में ही क्लियर कर सकते हो। तो जैसा कि आप लोगों को पता है गाइस, आप एक डायरेक्ट इंस्टीट्यूट से कर सकते हो, कहीं कोचिंग सेंटर से, और दूसरा ऑप्शन आपके पास है डायरेक्ट कर सकते हो। इसकी फ़ीस जो रखी गई है पाँच सौ नब्बे रुपये फ़ीस है। इसका आप ऑनलाइन कर सकते हो, खुद से कर सकते हो या किसी आप कंप्यूटर वाले से करवा सकते हो। अगर आप आठवीं पास हो या दसवीं पास हो, बारहवीं पास हो, इंटर पास हो या आपने ग्रेजुएशन कर रखा है, तब आप ट्रिपल सी कर सकते हो। अगर आपको ट्रिपल सी खुद से पास करना है, कहीं जाना नहीं, तो आपको ये दो बुक पढ़नी पड़ेंगी। आप लोग बुक देख सकते हो, ये एक लूसेंट की कंप्यूटर की बुक है, ये काफ़ी बढ़िया बुक है क्योंकि अगर आप इसको पढ़ लेते हो, दूसरी आपकी ये ट्रिपल सी की बुक आती है जो आपकी आपकी स्क्रीन पर है, आप लोग देख सकते हो। ये आपको दोनों बुक खरीदनी पड़ेंगी, लगभग आपको ढाई सौ की ये बुक मिल जाएंगी। उसके बाद आप यूट्यूब से भी वीडियो देख सकते हो। ये बुक पढ़ने के बाद हंड्रेड परसेंट आपको हम बता दें कि आप पास हो जाओगे। अगर आपको बिल बिल्कुल कंप्यूटर की नॉलेज नहीं है तब भी अगर आप इसे बढ़िया से पढ़ लेते हो तब भी पास हो जाओगे। अगर आप कंप्यूटर के बारे में थोड़ा बहुत भी जानते हो, आपको नॉलेज है चलाने की, तब आप हंड्रेड परसेंट आप पास हो जाओगे। इसमें जो है कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी ट्रिपल सी में पूछा जाता है सारे के सारे क्वेश्चन यहाँ से आपके कवर हो जाएंगे अगर आप अच्छे से पढ़ लेते हो। आपको ये भी बता दें, आप जैसे ही आप अप्लाई करोगे उसके तीसरे मंथ में आपका एग्ज़ाम होता है। अगर आप डायरेक्ट करोगे तो आपका ऑनलाइन ही आप तीसरे मंथ में जो है अपना एडमिट निका एडमिट कार्ड निकाल के जो भी आप सेंटर सिलेक्ट करोगे वहाँ पर आप एग्ज़ाम देने जाओगे। एग्ज़ाम देने के बाद लगभग आपका रिजल्ट जो है एक महीने या पंद्रह दिन में आ जाता है, तो आपका रिजल्ट आ जाता है। उसके बाद आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। ट्रिपल सी काफ़ी वैल्यूएबल सर्टिफिकेट होता है जो कि गाइज आप आसानी से और इजी से डायरेक्ट कर सकते हो। तब आपको क्या करना, आप अपने मोबाइल या लैपटॉप की स्क्रीन पर आपको सर्च बार में गूगल में जाना है और आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। गाइस देख सकते हो student dot N I E L I T G O V dot in. जैसे ही आप इसे टाइप करके आप सर्च करोगे, सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। जब आप अप्लाई करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन नीचे दिखाई देगा अप्लाई का, तो यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा, National Institute of Electronic and Information Technology. तो ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। आपको क्या करना, नीचे आना है और यहाँ पर एक अप्लाई का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, जो आपको ये एड दिखाई दे रही है इंपॉर्टेंट, इसको यहाँ से क्लिक करके हटा देना है और यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस आएगा। तब आपको ये कोर्स सिलेक्ट कर लेना है, कोर्स ऑन कंप्यूटर कंसेप्ट, जो कि ट्रिपल सी की फुल फॉर्म होती है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करोगे कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल के आ जाएगा। आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। तब आपको यहाँ पर एक पीडीएफ दिखाई देगी, आप चाहें तो इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हो। सारा कुछ इसमें प्रोसेस लिखा है, किस तरह से ऑनलाइन करना है, सारा कुछ बताया गया है। तो आपको मैं यहाँ पर अप्लाई करने का प्रोसेस बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको ये यहाँ पर डिक्लेरेशन घोषणा वाले पर क्लिक करना है, इसको एक्सेप्ट कर देना है और I agree proceed पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पर यह फॉर्म खुल के आ जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर फुल जो है आपका फॉर्म खुल के आ गया है। आपको यह भर के कंप्लीट करना है। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर जो दिया गया है तो यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या आपने पहले ट्रिपल सी के लिए आवेदन किया था। अगर आप फेलियर हो तो इस पर करोगे यस, और आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपको पिछला जो है पिछला रोल नंबर दर्ज करना है, नहीं किया है तो यहाँ पर नो ही करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर कह रहा है have you to got online reference number enrolment number. अगर आपके पास इनरोलमेंट नंबर है तो आप क्लिक करेंगे, वरना छोड़ देंगे। नीचे आएंगे, यहाँ पर अपने नाम के पहले श्री लगाएंगे। अगर आप लेडीज हैं तो यहाँ पर सुश्री लगाएंगे, वरना श्री लगाएंगे। अपना नाम डालेंगे यहाँ पर। उसके बाद पिताजी का नाम डालेंगे यहाँ पर, उसके बाद माता जी का नाम यहाँ पर डालेंगे। नीचे आने के बाद आप जेंडर सिलेक्ट करेंगे, आप मेल हैं या फीमेल हैं, नाम डाल के आपको यहाँ पर अपना नाम डालेंगे आप, माता जी का नाम डालेंगे यहाँ पर। उसके बाद नीचे आएंगे, उसके बाद यहाँ पर जेंडर ऑटोमेटिक पकड़ लेता है, कभी-कभी नहीं पकड़ता तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से जो है अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ से आप सिलेक्ट करेंगे।
और उसके बाद क्या करना है आपको, डेट ऑफ बर्थ आप अपने हिसाब से भर लें, हम आपको सिलेक्ट बता रहे हैं। आपका वर्ग आपका भरना, किस जाति से आप आते हैं, कैटेगरी से, तो यहाँ से भर लें। उसके बाद व्यवसाय क्या है, आप सरकारी कर्मचारी हैं, स्वयं कार्यरत हैं, सेल्फ एम्प्लॉयड या अन्य हैं, तो आप जो भी हों वो भर लें। उसके बाद क्या आप दिव्यांगत हैं, अगर हैं तो यस करें। ई डब्ल्यू एस या कमज़ोर वर्ग से हैं तो यहाँ पर आप अपना भर लें। और आपको ये फ़ोन स्टडी कोड नहीं पता है तो कोई बात नहीं, उसको छोड़ दें। उसके बाद आपको नीचे आना, अपना मोबाइल नंबर डालना, अगर ईमेल आईडी तो आपको डालनी पड़ेगी, आपको यहाँ पर ईमेल आईडी डालनी है। पहला पता आपको यहाँ पर नाम अपना भर देना जो भी है, अपना एड्रेस तीन पंक्तियों में भरना, अपना शहर का नाम डालना है। उसके बाद आपको स्टेट आपका जो भी है वो सिलेक्ट कर लेना है, आपको अपना स्टेट यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से ज़िला अपना सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका ज़िला है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लें। उसके बाद आपको नीचे आना है, अपना पिन कोड भर देना है, जो भी आपका पिन कोड है वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर यहाँ पर भर देना है, डाल देना है। उसके बाद आपने पढ़ाई कितनी की है, आप अगर आठवीं पास हैं, दसवीं पास हैं, बारहवीं पास हैं, पॉलीटेक्निक कर रखा उधर ग्रेजुएशन है, तब आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर कब आपने पास किया, दसवीं था तो वो भी आपको यहाँ पर भर देना है। उसके बाद यहाँ पर लिखा है आप क्या इंस्टीट्यूट से भर फार्म अप्लाई कर रहे हैं या आप डायरेक्ट कर रहे हैं। डायरेक्ट करेंगे आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, सीधे अप्लाई करेंगे। आपका तीसरे महीने में जो है एडमिट कार्ड जारी होता है और एडमिट कार्ड जारी डाउनलोड करेंगे और डायरेक्ट एग्ज़ाम सेंटर में जाएंगे और एग्ज़ाम देंगे। उसके बाद आप डायरेक्ट ही अपना जो है रिजल्ट आएगा, रिजल्ट चेक करेंगे, आप अगर पास हो जाएंगे तो आपको सर्टिफिकेट मिल जाएगा। तो यहाँ पर क्या करना है, सिलेक्ट, तो यहाँ पर आपको कर लेना है एवरी मंथ एग्जामिनेशन, यहाँ पर 2022 सिलेक्ट करना है, मार्च में आपका होगा जब अप्लाई कर रहे हैं इस समय है। उसके बाद आपको क्या करना है, एग्जामिनेशन लोकेशन परीक्षा केंद्र बंद, तो यहाँ पर आपको दो सिलेक्ट करने पड़ते हैं। तो आपको अपने सबसे पहले स्टेट, उसके बाद आप किस ज़िले में देना चाहते हैं, दो आपको सेंटर भरना पड़ेगा, तो आप कोई भी सिलेक्ट कर रहे हैं जो आपके नज़दीक पड़े। दूसरा सेंटर आपको सिलेक्ट कर लेना है, तो आप अपना दूसरा सिलेक्ट कर लें जो भी नज़दीक पड़े, यहाँ से आप सिलेक्ट कर लें। उसके बाद आपको आधार कार्ड नंबर डाल देना है, आपका जो भी आधार कार्ड नंबर है। और यहाँ पर आपको फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना, आपको अपना फ़ोटो यहाँ से पाँच के बी से पचास के बी के अंदर होना चाहिए। और यहाँ से आपको हस्ताक्षर आपके पाँच के बी से बीस के बी के बीच होने चाहिए। नीचे आपको आना, अंगूठे का निशान भरना डालना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहीं इस पर क्लिक करके आपकी जो जहाँ भी फाइल पड़ी होगी वहाँ से आप निकाल के जो है ओपन करके इस पर अपलोड कर दें। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर जो है कैप्चा भर देना है। यहाँ पर जैसे कि ये कैप्चा है, इसको डाल के आपको कैप्चा डालेंगे और यहाँ पर डिक्लेरेशन देंगे, नीचे आएंगे, सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट वाले बटन पर क्लिक करेंगे, जैसे ही सबमिट पर क्लिक करोगे आपको जो है एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा, एप्लीकेशन डेट मिल जाएगी और यहाँ पर सब आपका डिटेल होगा, जो है आपका परीक्षा केंद्र का नाम लिखा होगा, आपका नाम लिखा होगा, यहाँ पर लिखा होगा किसके रूप से आवेदन किया, तो आपने डायरेक्ट किया है, और आपका यहाँ पर लिखा है किस परीक्षा के लिए आवेदन किया है, तो यहाँ पर आपका लिखा होगा ट्रिपल सी, जो कि आपका जो भी डेट को आपने सिलेक्ट किया था वो यहाँ पर लिखा होगा, जो कि तीसरे मंथ में जो है आपका एग्ज़ाम ये होता है। उसके बाद आपको नीचे चले आना है, बिल्कुल यहाँ पर आपका लिखा होगा पेमेंट जो है फीस पेमेंट डिटेल जो है आपको पाँच सौ नब्बे रुपये देना होगा। और यहाँ पर लिखा पेमेंट मोड not paid, जो कि आपने अभी भुगतान नहीं किया होगा, आपका यहाँ पर सिग्नेचर होगा और आपका यहाँ पर अंगूठे का निशान होगा। आपको नीचे जैसे ही चले आओगे, नीचे आने के बाद आपको सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे फाइनल सबमिट पर क्लिक करोगे उसके बाद आपके सामने नया इंटरफेस आ जाएगा। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह की डिटेल आ जाएगी और यहाँ पर लिखा हुआ होगा, देख सकते हो गाइस, एप्लीकेशन नंबर और डिमांड नोट नंबर और यहाँ पर एग्जामिनेशन डेट आपकी लिखी होगी, फीस लिखा होगा और यहाँ पर डिमांड नोट संख्या होगी। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे आप जैसे ही थोड़ा बढ़ोगे उसके बाद यहाँ पर आपके सामने नया ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर लिखा है C S C, C S C E S P B से करना चाहते हो, नेफ्ट आर टी जी आई से करना चाहते हो या ऑनलाइन, किस मोड से आप करना, एक मोड आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा पेमेंट करने के लिए, जो आप फीस कटवाओगे पाँच सौ नब्बे रुपये। जैसे ही आप इनमें से किसी को एक को सिलेक्ट करोगे उसके बाद आपके सामने नया इंटरफेस आ जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो, आप जैसे ही करोगे नेफ्ट या आर टी जी एस से करोगे उसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना पड़ेगा, आप किससे भी कर सकते हो, आप जिससे करना चाहते हो। उसके बाद आप अगर एटीएम कार्ड से करोगे तो यहाँ पर ऑप्शन है, आप यूपीआई से भी कर सकते हो, क्यूआर कोड से भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको जिस पर करना है उस पर यहाँ पर क्लिक करोगे और उसके बाद यहाँ पर एटीएम से करना चाहते हैं एटीएम नंबर डालेंगे और मंथ और यहाँ पर सीवीवी नंबर डालेंगे, कार्ड होल्डर का नाम डालेंगे और मेक पेमेंट पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपका फाइनल जो है कंप्लीट फॉर्म हो जाएगा, आप प्रिंट करके अपने पास रख सकते हो। तो ये रहा आपका प्रोसेस जो है फुल अप्लाई का। इस तरह से आप अप्लाई कर सकते हो। जो गाइज आपको पास करने के लिए हमने ये दो दो बुक आपको बता दी हैं, आप यूट्यूब से भी वीडियो देख सकते हैं। हमारे हिसाब से आप बुक पढ़ेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, तब आप इस तरह से जो है एग्ज़ाम आप अपना पास कर पाएंगे और आप पाँच सौ नब्बे रुपये में ही सर्टिफिकेट कंप्लीट आप इसका प्राप्त कर पाएंगे। तो अगर वीडियो हमारा अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें।
हमारे चैनल पर एजुकेशनल टेक्निकल आपको बढ़िया बढ़िया वीडियो मिलते रहेंगे। आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। तो गाइज इस सर्टिफिकेट की काफ़ी वैल्यू है, ट्रिपल सी की लेखपाल में भी मांगा जाता है और कई अदर एग्जाम होते हैं उसमें भी इसको मांग लिया जाता है। तो गाइज यही tips थी, आप इससे जो है पढ़ के जो है दस पंद्रह दिन अगर पढ़ लेते हो बढ़िया से तो आप इसे कंप्लीट कर लोगे। Thank you guys, next video मिलते हैं, बाय बाय।